नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का quick hindi पर और मैं हूं अभिनव सिंह। दोस्तों, आज मैं लेके आया हूं बैंकिंग के अति महत्वपूर्ण प्रश्न जो कि बार-बार एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। ये ट्रिपल सी के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ट्रिपल सी के एग्जाम में आपको पता होगा कि बैंकिंग के कई सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अगर आपने पार्ट वन नहीं देखा है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उसको ज़रूर देख लेना। ये पार्ट टू है, पार्ट वन भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो इस वीडियो में मैं बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताऊंगा बैंकिंग से संबंधित, तो वीडियो पूरी ध्यान से देखना। और वीडियो के आखिरी में मैं दो क्वेश्चन पूछूंगा जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है। और दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस कर देना, जिससे मेरी सारी लेटेस्ट वीडियो आपको मिलती रहे। मैं ऐसे ही वीडियो डेली लाता रहता हूँ। तो चलिए फिर वीडियो स्टार्ट करते हैं। अब आज का पहला क्वेश्चन है, शिक्षा ऋण किसके लिए दिया जाता है? ट्यूशन फीस एवं अन्य खर्चों के लिए, कोर्स पूरा होने के बाद चुकाने के लिए, देश एवं विदेश पढ़ने के लिए। ऑप्शन नंबर डी है उपरोक्त सभी। तो ये तीनों के लिए दिया जाता है, इसलिए इसका आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी, ऑप्शन नंबर डी। चलिए नेक्स्ट, दूसरा क्वेश्चन है, व्यवसाय कॉरेस्पॉन्डेंट से क्या अभिप्राय है? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, एजेंट जो बैंकिंग सेवाएं प्रदान करता है उसको क्या बोलते हैं? व्यवसाय कॉरेस्पॉन्डेंट। और बिजनेस हाउस का एजेंट, एक प्रकार साहूकार, ये सब नहीं, ऑप्शन नंबर ए इसका आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट, इंटरनेट बैंकिंग से क्या अभिप्राय है? तो खाते का परिचालन इंटरनेट द्वारा, यही इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। खाता है एटीएम के माध्यम से, ये सब नहीं, खाता का परिचालन इंटरनेट द्वारा, पहला ऑप्शन इसका सही आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट, एक बार किया गया नामांकन रद्द नहीं किया जा सकता, तो बिल्कुल किया जा सकता है, रद्द किया जा सकता है, इसका सही आंसर यही होगा, रद्द किया जा सकता है, बदला नहीं जा सकता। सब गलत है, यही सही है। चलिए नेक्स्ट, बैंक में खाता कौन खोल सकता है? भारतीय नागरिक, अनिवासी भारतीय, अनपढ़, तो उपरोक्त सभी इसका आंसर हो जाएगा, सब खोल सकते हैं। सिक्स नंबर है, पैन संख्या की आवश्यकता होती है। पचास हजार से कम जमा करना इसके लिए नहीं होती, एक लाख से अधिक जमा करना और पचास हजार एवं उससे अधिक जमा करना। तो ऑप्शन नंबर जो सी है ये इसका आंसर होगा। अगर आप पचास हजार या फिर उससे अधिक जमा करेंगे तो पैन कार्ड मांगते हैं बैंक में, आपको पता ही है पैन नंबर। उससे कम अगर करेंगे उनचास हजार नौ सौ निन्यानवे तो आपको पैन नंबर की जरूरत नहीं पड़ती। चलिए नेक्स्ट, टीडीएस का अभिप्राय क्या होता है? टीडीएस मतलब होता है tax deducted at source, option number C इसका आंसर होगा, स्रोत पर कर कटौती। चलिए नेक्स्ट, अधिकतम राशि का चेक, तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, कोई सीमा नहीं, कितने भी राशि की चेक हो सकता है, मतलब ज़्यादा से ज़्यादा। चलिए नेक्स्ट, बैंक डिमांड ड्राफ्ट जारी करता है। ए है प्राइवेट बैंक, क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक, सरकारी क्षेत्र के बैंक, तो सब करते हैं, उपरोक्त सभी इसका आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट, स्वयं सहायता समूह क्या है? पाँच से बीस लोगों का समूह, नियमित बचत आदत, समूह सदस्यों के अंतर ऋण, मतलब समूह में जो सदस्य होते हैं उनको ऋण दिया जा सकता है, जिसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, उपरोक्त सभी। चलिए नेक्स्ट, चेक का भुगतान किसके द्वारा रोका जा सकता है? तो चेक का भुगतान जो चेक देता है ना उसके द्वारा रोका जा सकता है, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी इसका आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट, आदाता खाता चेक, मतलब अकाउंट पे चेक का भुगतान किया जा सकता है, तो वो वाला चेक जो होता है वो बैंक खाते में जमा होता है सीधा, जिसके नाम से होगा उसके बैंक खाते में उसका पैसा चला जाएगा। चलिए नेक्स्ट, आवर्ती जमा में, आवर्ती मतलब समझते हो, आवर्ती मतलब होता है आरडी जो होता है, रिक्वेरिंग डिपॉजिट जिसको बोलते हैं आरडी, जो हम आरडी कराते हैं कहीं भी, हर महीने कुछ फिक्स राशि होती है जो जमा किया जाता है, तो उसको बोलते हैं रिक्वेरिंग अकाउंट, मतलब आवर्ती खाता या फिर आवर्ती जमा। तो उस, उसका देखो ए लिखा है, प्रत्येक माह एक निर्धारित राशि जमा की जाती है, जमा की अवधि निर्धारित होती है, ब्याज का भुगतान ब्याजी जमा दर से किया जाता है, तो उपरोक्त सभी इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, बैंक बचत जमा पर ब्याज दिया जाता है, तो ये है तिमाही। पहले 2016 से पहले क्या था, अर्धवार्षिक था, छमाही ब्याज देती थी बैंक, लेकिन 2016 के बाद से आरबीआई ने तिमाही कर दिया है। चलिए नेक्स्ट, एटीएम का प्रयोग कर सकते हैं, नकद निकासी बिल्कुल कर सकते हैं, खाते की पूछताछ भी कर सकते हैं, खाते के विवरण, तो उपरोक्त सभी इसका आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट, मियादी जमा मतलब फिक्स्ड डिपॉजिट पर ब्याज दिया जाता है, तो तिमाही आधार पर दिया जाता है, ठीक है, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। चलिए नेक्स्ट, मियादी जमा मतलब फिक्स्ड डिपॉजिट की जो अधिकतम अवधि होती है वो कितनी होती है, दस वर्ष, ऑप्शन नंबर डी इसका आंसर होगा। याद रखना ये बात, दस साल के लिए फिक्स्ड डिपॉजिट होता है अधिकतम। चलिए नेक्स्ट, लॉकर में रखी वस्तुएं केवल लॉकर धारक को मालूम हो, बस ये इसका आंसर होगा। जो लॉकर धारक होता है उसको मालूम होनी चाहिए। चलिए नेक्स्ट, M G N R E G S से क्या अभिप्राय है? अगर ये क्वेश्चन आ जाता है तो इसको ऑप्शन नहीं दिया मैंने। इसका मतलब होता है Mahatma Gandhi national rural employment guarantee scheme. ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, कई बार ये ट्रिपल सी के एग्जाम में पूछा जा चुका है, तो इसलिए ये बात क्लियरली आप ध्यान देना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, जो कि आज का आखिरी क्वेश्चन है, रुपे डेबिट कार्ड क्या है? तो घरेलू डेबिट कार्ड भारतीय राष्ट्रीय भुगतान निगम द्वारा शुरू किया, सभी एटीएम एवं पीओएस मशीन द्वारा स्वीकार, तो सब इसका आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी, ऑप्शन नंबर डी। दोस्तों ये था आज का आखिरी क्वेश्चन। अब आते हैं आज के क्वेश्चन पे, जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है। उससे पहले दोस्तों आप सभी से रिक्वेस्ट है, अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करना और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन जरूर प्रेस कर देना। अब आते हैं आज के क्वेश्चन पर। अब आज का पहला क्वेश्चन है, बैंक किस पर ब्याज लेता है? ध्यान देना, लेता है, ठीक है, जमा पे लेता है, ऋण पे लेता है, या फिर ए या बी दोनों पर, या तो उपरोक्त में से कोई नहीं। इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है, आंसर जरूर लिखना। अभी वीडियो को प्यूज करके आंसर लिख दो। चलिए अब अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अब दूसरा क्वेश्चन है आज का, अगर लॉकर का किराया नहीं दिया जाता है तो बैंक क्या करता है? लॉकर को सील कर सकता है, लॉकर का परिचालन बंद कर सकता है, उचित नोटिस देकर लॉकर को तोड़ सकता है, या फिर उपरोक्त सभी। तो इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है दोस्तों। आंसर जरूर लिखा करो, कमेंट जरूर किया करो, मुझे बहुत अच्छा लगता है और मुझे पता भी चल जाता है कौन कौन वीडियो को देखा। दोस्तों फिर आज के लिए इतना ही, आप सभी को ऑल द बेस्ट, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।